So hello everyone, I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं चंद्रयान थ्री लैंडिंग की, क्योंकि कहा यह भी जा रहा है कि चंद्रयान थ्री जो लैंडिंग है वो Postpone की जा सकती है। और आज तेईस अगस्त यानी कि आज बहुत बड़ा दिन है, तो मैं आपसे सो देखिए आज लैंडिंग हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। इस चीज़ को हम लोग विस्तार में समझेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, इससे आपको कुछ सीखने को ही मिलेगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल को subscribe कर लें, क्योंकि subscribe करने में आपका कुछ नहीं जाता। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि चंद्रयान थ्री को बनाने में काफ़ी समय लगा और ये बहुत सारे साइंटिस्ट और सबकी मदद से तैयार हुआ। आप जैसा विजुअल में देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद जब तैयार हुआ और ये चौदह जुलाई को जब लॉन्च किया गया तो एक प्राउड मोमेंट India का था कि भाई चंद्रयान थ्री जो है वो स्पेस में जाएगा। काफ़ी सारे साइंटिस्ट जो इस चीज़ में लगे हुए हैं और ये मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि NASA के साइंटिस्ट जो हैं वो भी इस चीज़ को देख रहे हैं कि अगर चंद्रयान थ्री सेफ लैंड करता है मून पे तो ये ये एक बहुत बड़ी बात होगी India के लिए, क्योंकि अगर ये सक्सेसफुली होता है तो काफ़ी ज़्यादा मायने में ISRO एक बड़े पैदा। सो I hope, मैं ये चाहता हूँ कि आज के दिन जो चंद्रयान थ्री है वो सक्सेसफुल हो। मैं क्या पूरा भारत ही यही चाहता है कि चंद्रयान थ्री जो है वो सक्सेसफुली लैंडिंग करे, लेकिन कुछ चीज़ें सामने आई हैं कि जो चंद्रयान थ्री है उसकी लैंडिंग Postpone की जा सकती है। जैसा आप आर्टिकल में पढ़ सकते हो कि सत्ताईस अगस्त को भी लैंडिंग पॉसिबल हो सकती है अगर मून पे सिचुएशन सही रही तो। हम लोग डिस्कस करेंगे कि मून पे सिचुएशन क्या ख़राब है, क्यों साइंटिस्ट ने ऐसा कहा, क्यों ISRO ने ऐसा कहा कि भाई जो तेईस अगस्त है यानी कि आज का दिन क्यों लैंडिंग नहीं हो सकती। तो हम लोग इस चीज़ पे भी डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर मैं आप आज लैंडिंग होती है तो तेईस अगस्त शाम को छः बज के चार मिनट पे लैंडिंग ज़रूर देखें, क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा प्राउड मोमेंट होने वाला है हम इंडियंस के लिए। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप इस चीज़ को ज़रूर देखें, क्योंकि ये बहुत बड़ा कीर्तिमान होने वाला है भारत के लिए। और हम लोग डिस्कस करेंगे कि मून पे लैंडिंग क्यों पॉसिबल नहीं है, तो उस विषय पे हम लोग चर्चा करते हैं। अब देखिए, आपके दिमाग में आ सकता है कि ISRO जो है वो Postpone क्यों करना चाहता है। मैं आपको ये बता दूं क्योंकि चंद्रयान टू के बाद हम लोगों ने बहुत सी चीज़ें सीखी हैं और अभी रिसेंटली में लूना ट्वेंटी फाइव जो क्रैश किया है ना, उसके चलते ही हम लोग सोच रहे हैं कि भाई इसको Postpone ही किया जा सकता है। क्योंकि देखिए, हम लोग जानते हैं कि काफ़ी टाइम लगता है इन सब चीज़ों को तैयार होने में और हम लोग एक झटके में चीज़ें खत्म हो जाए ऐसा नहीं, क्योंकि हमारे पहले काफ़ी देश ट्राई कर चुके हैं, जैसे जापान और इसराइल, ये लोग पहले भी चांद पे भेज चुके हैं लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुए और सेफ लैंडिंग नहीं करा पाए। अब देखिए, ISRO ने कहा है कि हम लोग कंडीशन ऑन the moon, यानी कंडीशन ऑफ मून क्या है। देखिए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, NASA ने ये चीज़ पहले कही है, जो मून स्टॉर्म्स हैं यानी कि मून पे जो डस्ट है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती है लैंडिंग पे, क्योंकि वहाँ की जो डस्ट है छोटे छोटे पार्टिकल्स नहीं होते हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़े पार्टिकल्स होते हैं जो रोवर में टकरा के और उस चीज़ को तबाह कर देते हैं। ऐसा ही I hope कुछ लूना ट्वेंटी फाइव के साथ हुआ और NASA भी ये चीज़, जैसा आप इस आर्टिकल में देख सकते हैं, मैं अभी आपको इसके बारे में समझाता हूँ। अब देखिए, NASA की साइट से मैंने ये आर्टिकल निकाला हुआ है। NASA जो है इस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, क्योंकि NASA चाह पता लगाना चाहता है कि ये स्टॉर्म्स जो है ये क्यों आते हैं, क्योंकि उनका अनुमान ये भी है कि जब कोई बड़ी चीज़ मून की तरफ लैंड या मून की तरफ आती है तो ये स्टॉर्म्स जो हैं वो उड़ने लगते हैं। ये स्टॉर्म्स जो हैं वो छोटे नहीं होते हैं, बड़ी मात्रा में होते हैं, बड़ी शेप के होते हैं। इसीलिए NASA जो है वो इस चीज़ से काफ़ी जूझ रहा है और उन्होंने ये भी कहा है कि वो ना मून पे फिर से एक बार जाएंगे, लेकिन जो उनका एक दुश्मन है यानी कि डस्ट, डस्ट के लिए उन्होंने कहा है कि वो इस चीज़ से जूझ रहे हैं काफ़ी सालों से, क्योंकि NASA पहले भी मून पे जा चुका है।
हम लोग जानते हैं इस चीज़ के बारे में। और ये सबसे बड़ा दुश्मन रहा है NASA के लिए जो वहाँ की डस्ट है, क्योंकि जब भी कोई भारी चीज़ या बड़ी चीज़ वहाँ पे अट्रैक्ट होती है मून की तरफ तो वहाँ पे डस्ट जो है वो उड़ने लगती है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इसी चीज़ को इस ISRO यानी कि चंद्रयान थ्री को फेस आउट करना है और आगे बढ़ना है। ठीक है, हम लोग समझेंगे कि चंद्रयान थ्री जो है मून के किस पार्ट पे लैंड करेगा और वहाँ पे क्या सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, देखिए उसको हम लोग समझेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो कि मून जो है इस पार्ट में हमारा चंद्रयान लैंड होगा मून पे, और ये जो मून पे आपको सर्कल से दिखाई पड़ रहे हैं ये सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि रोवर जो है वो पता कैसे लगाएगा कि कहाँ पे लैंड करना है, क्योंकि प्लेन एरिया चाहिए। लेकिन हम लोग ने चंद्रयान थ्री को बहुत ज़्यादा मॉडर्न तरीके से डेवलप कर दिया है, इसलिए वो खुद ढूंढेगा कि कहाँ पे हम लोग को लैंड। सो वीडियो को लाइक, subscribe और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.